आज एक्विरियम बनाना सीख रहे हैं यह डाव कॉर्णिंग की सिलीकॉन आते ही जरूर इत्माल करें इसके लावा कोई और सिलीकॉन ना लें इस सिलीकॉन को सबसे पहले आप साइड में लगाईए उठके दिखा वेटा सिलीकॉन के साइड में लगाईए एक इस कोने पर लगाई है त्री एजिस में लगाते हैं सिलीकॉन इससे साइड और प्रंट का ग्लास जोड़ जाए और अब यह ग्लास लगाएंगे नीचे गाम सबसे पहले बेस सम बैक लगा रहे हैं बैक आप एजिस से एजिस मिलाके लगाईएगा त्री लगाएगा लग इसके साइड लगाएंगे हमने सिलीकॉन लगा रखके और कर दिया हमने कांच पर एजिस पर एजिस मिलाने अब बोलो टेप लगाएंगे इसको चिप्पाने के लिए एजिस मिलागे तो में किलकुल विकार काम करते हैं देखनी देखनी लिए अब इसे अंदर से किसका नहीं है रेडी ये एक साइड में पहले से लिपन लाएंगा उतर भी लगाई थी वीडियो नहीं बन पाई थी अब पॉस्क अब इसका है अब जिसे एज मिलाना है ध्यान रखी गाएंगे विल्कुल ओने से कोना मिलना चाहिए अना फिनिशिंग नहीं आई इसके वाद इसमें पहुस करो यह टेप लगा दिया हमने इसमें साइड में इसको रोपने के लिए होता है यह टेप और तालिस घंटे बाद हम अटाएंगे जब्सक्राइब बन जाएगा कि वाली पूरे सब साइड में अंदर से एक बार सिलिकॉन भर देंगे इसको पैंसे लो जिससे पतला हुआ है इसको भेड़ना जरूरा वरना आपका इक्वेडियम लीग पास कर दो यह माई तीनों एजे समने सिलीकॉन से उंगली से फेर दिया है विए फ्रंट का कांच लगा रहे है फ्रंट मान लीजे बैक मान लीजे इसको आपके बिल्को टकर से टकर वालाई इंद लाज़ की इधा लाओ और करो कि यह अब कर चौता गलास लगाने के बाद ही पूर्य आप सिलीकॉन भर दीजे इसके अंदर पर द्यान रखेंगा सिलीकॉन भरने के बाद इसको उंगली से जरूर पेस्ट कर दें और नहीं यह सुख है और नहीं दिक्कत होगी लीख होगा एक्वेरियम वहाना एक्वेरियम तरिके से पूरा तयार हो गया है और यह एजिस मिला के आपने लगा दिये पूरे उपर तक एजिस यह आपका एक्वेरियम 48 घंटे बाद आवे इसमें पानी बढ़ सकते हैं यह पूरा अंदर से सुख जहा है 48 घंटे बाद की वीडियो है यह अंदर से पूरा सुख चुगा है कभी भी एक्वेरियम रखे नीचे थर्मोकल जरूर रखेएगा यह आपका एक्वेरियम त्यार हो गया है यह आट हेवें ग्लास में बनाया है हमने अधाई फूट का साइज है कर दो लोग जो वे एक्वेरियम अंदर से साइज है